Hello guys, welcome to this video और मेरा नाम है अमन त्रिवेदी। इस वीडियो में हम डिस्कस करते हैं word power made easy की जो डिक्शनरी दी हुई है उसके वर्ड्स का डिस्कशन हम लोग कर रहे हैं। आप सभी लोगों को पता है ऑलरेडी। तो अगर आप अनअकैडमी पर मुझसे नहीं जुड़े हैं तो आप जुड़ सकते हैं। आप मेरा रेफरल कोड नोट कर लीजिए AMANT, जिससे आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा on all Unacademy plus courses. मेरे कई सारे कोर्सेज अनअकैडमी पर शुरू हो चुके हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप मेरा रेफरल कोड नोट कर सकते हैं और अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे इस नंबर पर मैसेज करके पूछ सकते हैं 8299117042, जिसमें मैं आपको अगर कोई आपकी क्वेरी है रिलेटेड टू सब्सक्रिप्शन आप पूछ सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज की class with the first word of the day and that is acrimonious. Acrimonious का मतलब क्या होता है? देखिए एक्री, इसमें जो रूट वर्ड है आपका वो है एक्रिड से। एक्रिड में जो रूट वर्ड था वही रूट वर्ड है। एक्री का मतलब हो जाता है शार्प या फिर बिटर। तो एक्री OUS अगर किसी में लगेगा तो वो क्या बनता है? एडजेक्टिव। तो एक्रीमोनियस का मतलब हो गया angry and full of strong bitter feelings and words, उसे कहते हैं एक्रीमोनियस रिलेशंस। सिनोनिम हो जाएगा acrid, bitter, embittered, hard, rancorous, resentful या फिर सोर। एंटोनिम्स हो जाएगा आपका स्वीट, ठीक है। For example, he had an acrimonious quarrel with his girlfriend yesterday, यानी he had an acrimonious quarrel with his girlfriend yesterday, यानी कि काफी ज्यादा तीक्ष्ण, काफी ज्यादा गुस्से से भरी हुई, बहुत ही दुर्भावना हो दो लोगों के बीच में, उसे कहते हैं एक्रीमोनियस। सो एक्रीमोनियसनेस, अगर NESS किसी में सफिक्स लगेगा तो वो क्या बन जाता है? नाउन। तो एक्रीमोनियसनेस क्या हो गया? नाउन, ठीक है। The perfect example for acrimonious relations is this right now, ठीक है। आप सभी लोग जानते हैं how what kind of relations are going on between them. So these are acrimonious relations. Acrimonious relation मतलब तीक्ष्ण या फिर जो बुरे रिलेशन हो, आपके दुर्भावना हो एक दूसरे के प्रति, ठीक। चलिए नेक्स्ट वर्ड है हमारा एक्यूमेन। एक्यूमेन का मतलब होता है ability to understand and decide things quickly and well, यानी कि एक्यू में जो आता है आपका रूट वर्ड होता है एक्यूट वाला। अक्यूट का मतलब होता है शार्प, जो एक्यूट एंगल होता है तो उसमें ये पॉइंट शार्प होता है, तो एक्यूमेन वहीं से आता है। मतलब हो गया the ability to understand and decide things quickly and well, जल्दी से चीज़ों को डिसाइड करने की एबिलिटी और क्विकली जल्दी से चीज़ों को डिसाइड कर सके और समझ सके, उसे कहते हैं, इस एबिलिटी को कहते हैं एक्यूमेन। सिनोनिम्स हो जाएंगे इंटेलिजेंस, कीननेस, नोइंगनेस और शार्पनेस, श्रूडनेस, विटीनेस। एंटोनिम और एग्जाम्पल हो जाएगा he had demonstrated considerable business acumen, यानी कि उसने काफ़ी ज़्यादा कंसिडरेबल बिजनेस एक्यूमेन दिखाया है, अपनी व्यावसायिक समझदारी दिखाई है, ठीक है। तो एक्यूमेन के लिए आप याद रख सकते हो सिंपली, एक्यूमेन का मतलब हो जाता है आपकी जो बहुत ही समझदारी हो, बहुत ही दिमाग तेज हो, बहुत ही विटी हो, बहुत ही इंटेलिजेंट हो, ठीक है।
नेक्स्ट वर्ड है हमारा अक्यूट। अक्यूट मैंने जैसा कि बताया अक्यूट एंगल भी होता है। अक्यूट एंगल का मतलब ये इस तरीके का एंगल होता है जो 90 डिग्री से कम हो। इसका ये पॉइंट कहता है कैसा होता है, बहुत ही शार्प होता है, यानी कि वेरी सीरियस और सीवियर, कैरेक्टराइज्ड बाय शार्पनेस। बहुत ही ज़्यादा सीरियस है या फिर सीवियर है, कैरेक्टराइज्ड बाय शार्पनेस, उसे कहते हैं अक्यूट। तो अक्यूट पेन मतलब बहुत ही सीवियर पेन हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा है, उसे कहते हैं अक्यूट। ठीक है, सिनोनिम्स हो जाएंगे delicate, fine, keen, perceptive, quick और आपका सेंसिटिव या फिर शार्प। एंटोनिम्स हो जाएंगे नेग्लिजिबल, स्लो विटेड, डल। ठीक है, तो ये आपके एक्यूट इसके सिनोनिम्स हो गए, acute, very serious, severe, characterised by sharpness, और ये आपके सिनोनिम्स हो जाते हैं। ठीक है, मतलब बहुत ही सीवियर पेन हो रहा है जो बहुत ही फाइन हो रहा है। ठीक, he was suffering from acute chest pain, मतलब बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था उसको। ठीक, और एडजेक्टिव है आपका अक्यूट, इसमें एडजेक्टिव में अगर हम ly लगाते हैं तो क्या बनता है आपका एक्यूटली। देखिए अगर आप लोग यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। अगर आप लोगों ने वीडियो को पसंद आ रहा है तो कमेंट सेक्शन में मुझे ये जरूर बताइए कि आप ये वीडियो देख रहे हैं, अटेंडेड जरूर लिखिए, जिससे मुझे पता लगे कि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है। और वीडियो को शेयर कीजिए जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देखें। आप सभी जानते हैं कि जैसे जैसे सीरीज़ आगे बढ़ती है व्यूज़ गिरने लगते हैं। अगर बहुत व्यूज़ गिरते हैं तो फिर हमारा मनोबल भी गिरता है और फिर हम आगे चीज़ों को कंटिन्यू रख पाने के एंथुजियास्टिक नहीं रह पाते हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए अपने Whatsapp पे, अपने Whatsapp ग्रुप्स में, फेसबुक ग्रुप्स में, Telegram ग्रुप्स में शेयर कीजिए, जिससे कि वीडियो सब तक पहुंच सके और जो भी वोकैबुलरी तैयार करना चाहते हैं तैयार कर सकें। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है आपका अडेज। अडेज का मतलब होता है well known phrase expressing a general truth about people और the world, यानी कि एक ऐसी सेइंग जो कि जनरल ट्रूथ आपकी एक्सप्रेस करती है। तो अडेज हो जाता है एक तरीके की सेइंग जो कि लोगों के बारे में या किसी भी चीज़ों के बारे में एक जनरल ट्रूथ को एक्सप्रेस करती है, उसे कहते हैं अडेज। ठीक, सिनोनिम्स हो जाएंगे aphorism, apothegm, byword, epigram, maxim, proverb, saw, saying, sententiae and word. ठीक है, for example according to the old adage a picture is a word thousand words, यानी कि एक पिक्चर बहुत सारे शब्द कहती है। सो अडेज का पूरा एग्जाम्पल आप देख सकते हो यहाँ पर। क्या है यहाँ पे कह रहा है आप penny saved is a penny earned, a penny saved is a penny earned, यानी कि एक जो सेइंग है आपकी ये क्या है, ओल्ड सेइंग है, a penny saved is a penny earned. ठीक, तो this is a adage. Adage का एग्जाम्पल समझ गए, एक तरीके की ओल्ड सेइंग जो कि लोग बहुत ही प्रचलित हो और एक जनरल ट्रूथ को एक्सप्रेस करती हो। तो अडेज का मतलब हो गया एन ओल्ड सेइंग।
ठीक है, सिनोनिम्स जरूर याद रखिएगा, अफोमिज्म, एपोथिज्म, बाईवर्ड, एपिग्राम। ठीक, नेक्स्ट वर्ड हमारा है आपका एडेमेंट। तो एडेमेंट का मतलब होता है determined not to change your mind और to be persuaded about something, यानी कि बहुत ही ज़्यादा जिद्दी होना और अपनी बात से जल्दी नहीं हटना, अपनी एक जिद को पकड़ लेना, उसी को कहते हैं एडेमेंट, जिद्दी होना। सिनोनिम हो गया adamantine, dogged hard, hard nosed, hardened, headstrong, immovable, implacable. Antonym हो जाएंगे एक्विसेंट। एक्विसेंट हमने लास्ट क्लास में पढ़ा था, जो बहुत जल्दी लोगों से एग्री हो जाए, agreeable, amenable, friendly, compliant, complying, flexible, pliable, pliant, relenting या यील्डिंग। एग्जाम्पल हो गया the government remained adamant that there was no more money available. Government इस बात पे टिकी रही, जिद्दी रही कि कोई और पैसा नहीं अवेलेबल है। ठीक है, तो एडेमेंट का एग्जाम्पल आप याद रख सकते हो। ये आपने उरी का सॉन्ग सुना होगा, जिद है मेरी, जिद है मेरी दर्द चीर के निकाल दूंगा, मौका मिले तो करूं मैं ये दोबारा। ठीक है, तो ये आपने सुना होगा, जिसका एडेमेंट का एग्जाम्पल था, इसलिए मुझे इसने मैंने ये यूज़ किया। ठीक है, so the author is being adamant in this poetry. अब एड्रेस तो आप सभी लोगों को पता है, आप जहां पर रहते हैं उसे एड्रेस कहते हैं, इसमें कुछ खास मुझे बताना नहीं है। अगला है एडेरेंट। एडेरेंट का मतलब होता है a person who supports a particular set of ideas और पार्टी। वह व्यक्ति जो एक पर्टिकुलर सेट ऑफ आइडियाज को सपोर्ट करे और पार्टी को सपोर्ट करे, उसे कहते हैं एडेरेंट। <clears throat> ठीक है, सिनोनिम क्या हो जाएंगे? Acolyte, convert, disciple, epigone, follower, liegeman. ठीक, एंटोनिम हो जाएगा कॉरिफेयस या लीडर। ठीक, तो एडेरेंट का मतलब हो गया वह व्यक्ति जो पर्टिकुलर सेट ऑफ आइडियाज को सपोर्ट करता है, चीज़ों पार्टी को सपोर्ट करता है। ठीक, अडेयर कहते हैं ना, अडेयर टू the rules, यानी कि रूल्स को फॉलो करो, तो अडेरेंट हो गया जो एक पार्टी लाइन को फॉलो कर रहा है। The movement has many enthusiastic adherents. ठीक है, और चूंकि ये नाउन है तो आपका he is an adherent person, तो एडेरेंट आपका नाउन है, एडेरेंटली एडवर्ब नहीं होगा, ये गलत है। ठीक है, तो एडेरेंट आप सिंपली याद रख सकते हो इस पिक्चर से, I think. चलिए नेक्स्ट है आपका एडमोनिश। एडमोनिश का मतलब होता है to tell somebody strongly and clearly that you do not approve of something that they have done. यानी कि एडमोनिश का मतलब होता है किसी चीज़ को क्रिटिसाइज करना, किसी की बात को क्रिटिसाइज करना, असहमति व्यक्त करना बहुत ही क्लियरली एंड बहुत ही लाउड तरीके से कि आपसे मैं सहमत हूँ, मेरी सहमति नहीं है, तो उसे कहते हैं एडमोनिश। ठीक है, सिनोनिम हो जाएंगे admonish, chide, rebuke, reprimand, reproach, reprove, tick off, ये सारे इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल हो जाएगा she was admonished for chewing gum in class. ठीक है, तो यानी डांट पड़ी इसलिए। तो एडमोनिश के लिए याद रख सकते हैं क्रिटिसाइज करना, like this the wire criticizes government policies, तो एडमोनिश हो गया।
नेक्स्ट हो गया अड्रॉइट। अड्रॉइट का मतलब होता है clever and showing skills. Clever and showing skills, जो बहुत ही क्लेवरली और स्किल्स को शो करता है, बहुत ही दक्ष है, बहुत ही निपुण है। सिनोनिम हो जाएंगे artful, bravura, deft, delicate and dexterous, expert. Antonym हो जाएंगे amateur, amateurish, artless, rude, unprofessional, unskillful. For example, he became adroit at making pots, यानी कि बहुत ही ज़्यादा दक्ष, बहुत ही निपुण था उसमें। ये सारे वर्ड्स आपने जो रूट वर्ड्स इस डिक्शनरी पढ़ी थी तो उसमें आपने ये सब पढ़े थे, ठीक है। So Mahendra Singh Dhoni was adroit in hitting helicopter shot, ठीक है। तो एड्रॉइट आप याद रख सकते हैं सिंपली। नेक्स्ट है आपका एडुलेशन। एडुलेशन का मतलब होता है great praise, specially when it is greater than necessary. तो बहुत ज़्यादा किसी की तारीफ करना जितनी आवश्यक ना हो उसे उसको उतनी तारीफ करने को कहते हैं एडुलेशन। सिनोनिम हो जाएगा deification, hero worship, idolatry, idolization, worship. So the band enjoy the adulation of their fans when they go wherever they go. तो एडुलेशन मतलब हो गया जितनी आवश्यक है उसे अधिक तारीफ करना, बहुत ज़्यादा तारीफ करना, ठीक है। तो नाउन में अगर आप OR लगाओ तो आपका ही कॉमन नाउन बन जाता है एडुलेटर, ठीक है। So adulation you can remember this by this image, अगर आप चाहो तो इसे याद रख सकते हो, ठीक है। So this was being done adulation, यानी कि जितनी आवश्यक है उससे अधिक ही तारीफ करना। नेक्स्ट है आपका एडल्टरेट। एडल्टरेट का मतलब होता है to make food और drink less pure by adding another substance to it, यानी कि किसी में आप मिलावट करने को कहते हैं एडल्टरेट। तो एडल्टरेट का मतलब हो गया मिलावट करना, to make food और drink less pure by adding another substance to it. Synonym हो जाएगा cut, dilute, extend, less, sophisticate, thin, water down, weaken. Antonym हो जाएगा enrich, fortify, richen, strengthen. For example, the food had been adulterated to increase its weight, यानी फूड में कुछ और मिलाया गया है इसके वजन को बढ़ाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है आपका एडवर्स। एडवर्स का मतलब होता है निगेटिव एंड अनप्लीजेंट, जो कि बहुत ही निगेटिव है और अनप्लीजेंट है, बुरा है। एडवर्स कंडीशंस यानी कि विपरीत परिस्थितियों में। So counter, disadvantageous, hostile, inimical, negative and prejudicial. Antonym हो जाएगा advantageous, favourable, friendly, positive and supportive. For example, this drug is known to have adverse side effects, यानी कि इस ड्रग के एडवर्स साइड इफेक्ट्स होने के लिए जाना जाता है। ये नाउन हो जाएगा एडवर्सनेस, ठीक। नेक्स्ट है आपका एस्थेटिक। एस्थेटिक का मतलब होता है connected with beauty and art and the understanding of beautiful things, यानी कि एस्थेटिक एस्थेटिक क्वालिटी, यानी ब्यूटी से रिलेटेड होता है एस्थेटिक। जैसे कि this is an aesthetic picture, जो बहुत ही सुंदर और बहुत ही अच्छी है, अट्रैक्टिव है, ब्यूटियस है, ब्यूटीफुल है, कॉमली है, क्यूट है, ड्रॉप डेड है, फेयर है, फेचिंग है, गुड है। एंटोनिम हो जाएगा ग्रोटेस्क्यू, भयावह, hideous, homely, ill favoured, plain, ugly and unattractive. The work of art are judged on purely aesthetic ground. तो आर्ट के काम को बिल्कुल एस्थेटिक ग्राउंड्स पे जांचा जाता है। तो this is an aesthetic picture, बहुत ही सुंदर। नेक्स्ट है आपका एफेबल। एफेबल का मतलब होता है pleasant, friendly and easy to talk to, बहुत ही मित्रवत होना। एफेबल उसी से रिलेटेड आता है। एफेबल में जो आपका रूट वर्ड है एफेबल मतलब होता है मित्रवत होना, ठीक। सिनोनिम हो जाएगा breezy, devil may care, easy going, happy go lucky person. Antonym हो जाएगा high strung, uptight. For example he found her parents very affable, उसके बहुत पेरेंट्स को बहुत ही एफेबल, बहुत ही फ्रेंडली पाया। और एफेबिलिटी एडजेक्टिव में आप ITY लगा दोगे तो नाउन बन जाएगा। इसी से बनता है एफेबल से एफेक्टेशन। देखिए AFF आया तो ये भी लव से रिलेटेड होगा। The feeling of liking और loving something, somebody या something very much and caring about them, उनके बारे में केयर करना, किसी को बहुत पसंद करना और केयर करना को कहते हैं एफेक्टेशन। सिनोनिम हो जाएगा attachment, devotedness, devotion, fondness, love and passion. Antonym हो जाएगा अबोमिनेशन, हेट, हेट्रेड या loathing. For example children needs lots of love and affection, ठीक है। नेक्स्ट है आपका एफिनिटी। देखिए AFF आ रहा है तो ये भी उसी से आएगा। आपने केमिस्ट्री में इलेक्ट्रॉन एफिनिटी पढ़ी होगी, मतलब चीज़ें जुड़ी होती हैं और जो उसको एक इलेक्ट्रॉन को अलग करने पे जो एनर्जी रिलीज होती थी उसे एफिनिटी कहते थे, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। तो एफिनिटी क्या है? A strong feeling that you understand somebody और समथिंग एंड लाइक देम और इट, ठीक है। तो एक स्ट्रॉन्ग फीलिंग जो आप किसी को समझते हैं, किसी को अंडरस्टैंडिंग होना और उसे पसंद करने की। सिनोनिम हो जाएगा एफेक्शन, एप्टीट्यूड, बेंट और बायस, बोन, डिस्पोजिशन, जीनियस और हैबिट्यूड। एंटोनिम हो जाएंगे dislike, aversion, antipathy. For example she feels a strong affinity for him, वह उसके लिए बहुत ही स्ट्रॉन्ग एफिनिटी को फील करता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका एफ्लुएंट। एफ्लुएंट का मतलब होता है AFF आ गया मतलब रिच होना किसी चीज में। तो एफ्लुएंट का मतलब हो गया having a lot of money, having a lot of money and a good substance of living, ठीक है। बहुत अधिक पैसा होना और बहुत अधिक समृद्ध होने को कहते हैं एफ्लुएंट। सिनोनिम हो जाएगा loaded, moneyed, opulent, rich, silk stocking, wealthy, well endowed, well fixed. Antonym हो जाएगा destitute, impecunious, impoverished, indigent, needy, penniless and penurious, मतलब गरीब हो गया, ठीक है। It's a fallacy that affluent give relatively more to charity than the less prosperous, यानी कि ये एक तरीके की दुर्भाव, लोगों में एक दुविधा, एक फैलेसी है, मतलब एक गलत भावना है कि जो एफ्लुएंट है वो ज़्यादा पैसा दान में देते हैं बजाय जो लेस प्रॉस्परस हैं उनसे।
सो एफ्लुएंट का परफेक्ट एग्जाम्पल है आपके ये, मतलब धनी, धनाढ्य। एजेंडा, एजेंडा क्या होता है? List of items to be discussed at a meeting. एक मीटिंग में जो चीज़ें डिस्कस की जानी है उन्हें हम एजेंडा कहते हैं, ठीक। सिनोनिम हो जाएगा calendar, docket, programme, schedule, time table, ये आपके सिनोनिम हो जाएंगे। For example, there were several important items on the agenda, यानी कि बहुत सारे इंपॉर्टेंट आइटम्स थे उस एजेंडा में, उस चीज़ में। नेक्स्ट है आपका एग्रेरियन। एग्रेरियन का मतलब होता है connected with farming and the use of land for farming. तो यानी कि खेती से रिलेटेड या खेती से रिलेटेड कोई चीज़ है तो उसे एग्रेरियन कहते हैं। तो इसे एग्रेरियन लैंड मतलब खेती से रिलेटेड लैंड, एग्रेरियन पर्सन मतलब किसान, ठीक है। सिनोनिम हो जाएगा एग्रीकल्चर, फार्मिंग। एंटोनिम हो जाएगा non agriculture. This part of the country is mainly agrarian, मतलब जो कि खेती से रिलेटेड है। तो एग्रेरियन के लिए सिंपली याद रख सकते हो आप इस इमेज से। नेक्स्ट है आपका एग्रीगेट। एग्रीगेट का मतलब होता है टोटल नंबर और amount made up of smaller amount that are collected together. तो एग्रीगेट कहते हैं ना कि कितना हो रहा होगा aggregate, lump sum amount, <clears throat> full sum total, commotion total whole, और एंटोनिम हो जाएगा partial. The football team had a low goal aggregate last season. Alright, so let's keep it till here. <clears throat> आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, जिससे कि बाकी चीज़ों तक, बाकी सीरीज को भी, बाकी के वीडियोस को भी मैं आगे ला पाऊँ। अगर आप चाहते हैं तो please do share this video, also like this video. और अगर अनअकैडमी पर आप मेरा सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप मेरा रेफरल कोड नोट कर सकते हैं, that is AMANT, जिससे आपको 10% का डिस्काउंट मिलेगा। So let's keep it till here. I hope you enjoyed the session. Thank you so much for watching. Have a good day. Take care. Bye-bye.